चलिए दोस्तों चालू करते हैं आज की भी टेक न्यूज जी हाँ दिवाली के पहले की ये लास्ट है और आपको एक बात बता दू रिमाइंड कर दू मंडे और तूजडे को दो साल के बाद दो दिन की चुटी लेने वाले हैं हम टेक न्यूज नहीं आएगी सीधा वेनज दे को आएगी कल संडे है मंडे टेउस दे को नहीं आएगी ये वीफिल आल ओन वेकेशन मुच डिजर्ब वेकेशन जी हां उसके बाद में आपको दिवाली की शुब कामनाए दे दू जी हां दिवाली हमारा सबसे बड़ा त्योहार होता है and I hope that you have a very safe, prosperous and great दिवाली और आप चालू करते हैं आज की Tech News के साथ जी हां ये gamers के लिए है दोस्तों अभी तक मुझे ऐसे लगता था कि PUBG सबसे popular game है in the world mobile पे अगर आप देखोगे तो लेकिन ऐसा नहीं है ranker.com ने एक निकाला हुआ है, research निकाला हुआ है जिसमें उन्होंने कहा है कि Call of Duty mobile जो एक महिना भी नहीं हुआ launch होके सबसे popular game है और second number पे आता है PUBG जी, third number पे पता है आपको कौन सा है Minecraft, चौथे number पे COC, Clash of Clans वैसे Minecraft और Clash of Clans कितने लोग खेलते हैं कमेंट्स में जरूर बताएगा वैसे दोस्तों दिवाली के पहले की last news है, इसके लिए like, remind जरूर करना हूँ जरूर कीजेगा, no target और दोस्तों, US के जो President है Donald Trump, Twitter पे बहुत interesting चीज़े डालते रहते हैं ज्यादा करके politics की होती है वो लेकिन अब उन्होंने tech के बारे में भी कुछ डालना चालू कर दिया है चालू नहीं किया, एक tweet डाला हुआ है उन्होंने Apple को सला दिये कि iPhones जो है उसमें जो पहले button हुआ करता था, वो अच्छा है अभी जो slide वगेरे, slide mechanism आ गी है, खोलने के लिए वो अच्छी नहीं है, जी हाँ, क्या लगता है आपको अगर वो button वगेरे होता था, तो सोचिए bezels कितने मोटे हो जाते थे I think it is modern, जो आपका face ID होता है, वो बहुत modern है, अच्छा है buttons वैसे आपको अच्छा लगता है, कमेंट में जरूर बताइए और दोस्तों ऐसे लग रहा है कि Huawei के जो problems है धीरे धीरे कम हो रहे हैं और ये खुशकबरी है, क्योंकि वो एक political चीज थी, जिसके अंदर फस गए है और उसकी वज़े सब ban वगेर आ गया है, लेकिन एक company ARM, जिनकी basically सभी mobile chips के अंदर उनकी technology आती है ARM technology, उन्होंने कहा है कि अब हम Huawei को supply करेंगे, जो पहले ban कर दिया था, वो बंद कर दिया था, अब हम फिर से चालू कर रहे है यह बहुत बड़ी बात है दोस्तों, Huawei के लिए, इसका मतलब जो भी आगे के smart phones वो बनाएंगे, तो proper chips, mobile chips जो है, SOC जो है, वो डाल पाएंगे It's a good news, I hope यह ban भी बहुत जल्दी हट जाए, और हमें अच्छे-च्छे Huawei के phones मिल जाए, Google Mobile Services के साथ और दोस्तों, अब अगर नहीं हो, तो बता दू, मैंने नामें अरुन प्रपुदेश सही, आप देख रहे हो, Tracking Tech News No. 555-500-555, जी हाँ, जबर्दस नंबर है और वैसे हमने जो वीडियो अप्लोड किया हुआ है, आज बहुत इंट्रेस्टिंग है, वो भी बहुत जबर्दस्त है, हमारा महिने का सबसे जबर्दस्त वीडियो होता है Upcoming Smartphones for the Month of November 2019, जरूर देखिएगा, आपको पता चल जाएगा, कौन से कौन से phones आने वाले हैं वैसे दोस्तों, कल हम आसकरून जो डालते हैं, वो हमारा आ रहा है, नमबर 96 या 95, हैश्टेग आसकरून वो जरूर देखिएगा, आपके सवाल लिये हुए, उसके जवाब दिये हुए वैसे दोस्तों, मंडे और टूजडे को चुट्टी है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि हम वीडियो नहीं डालेंगे, दो जबर्दस वीडियो आ रहे हैं, एक मंडे को एक टूजडे को ज़रूर देखिएगा वैसे दोस्तों, हुआवी का जो फोल्डेबल स्पार्टफोन है, मेट एक्स, जबरदस्त है, कॉस्ट भी बहुत जबरदस्त है इसकी, यह नवेंबर पे सेल में जाने वाला है, लेकिन उसके सकसेसर की बात चालू हो गई है, इनफाक्ट डेट भी आ गई है, मार्च 2020 में लाँच होने वाला है, किरिन 990 प्रोसेसर के साथ, बड़ी चीज यह होने वाली है, कि उसमें 5G भी होने वाला है, लेकिन यह चाइना में होगा, I don't know, Galaxy Fold के जैसे, Mate XS, अगर इंडिया में आने वाला है या नी, अगर आएगा, तो बहुत अच्छा होगा, बट I don't think so, क्य So, that is crazy, आज़कल के 7NMK जो आपके प्रोसेसर होते हैं, इतने फास्ट होते हैं, उसके बाद में 5NMK आने वाले हैं, उसके बाद में 3NMK, और 3NMK काम चालू कर दिया है, TSMC ने, और अच्छल मास प्रोडक्शन में, जब आप फोन देखोगे, वो जाएगा 2023 में, 2021 में कहा रह आपसलूटली क्रेजी, और दोस्तों, OPPO का K5 हो गया है, लिस्ट इंडियन सर्टिफिकेशन वेबसाइट, BIS पे, Bureau of International Standards, ये जो BIS वेबसाइट है, उसके उपर लिस्ट हो गया है, इसका मतलब बहुत ही जल्दी लाँच होने वाला है, हमारी सूत्रों के अनुसार दोस्त इसे बता देता हूँ आपको, कमेंट्स की जाने की जरूरत नहीं है, फोर ये अनलकी नंबर होता है चाइना में, इसलिए नहीं डालते हैं, सो अफ्टर OPPO K3, OPPO K5 और दोस्तों, अगर आपने असूस Zenfone 5Z खरीदा हुआ है, तो आपके लिए खुश खबरी है, क्योंकि साल भर आप रुके हुए हो, Android 10 के अपडेट के लिए फाइनली आ गया है, पब्लिक बीटा में आ गया है, जो आप इंस्टॉल कर पाओगे, प्रिटी स्टेबल है, फ सिस्टम वाइड डार्क मोड भी है, तो बहुत सारी चीज़े आ रही है, अगर 5Z आपके पास है, जरूर डाउनलोड कीज़े, इंस्टॉल कीज़े और हमें बताइए कैसे लगा आपको ये अपडेट Android 10 का, वैसे दोस्तों, मादोशेट जी ने कहा था कि ColorOS जो है, ये Realme phones क Pro launch होने वाला है, उसमें भी out of the box आपको ColorOS 7 मिलने वाला है, I am excited about ColorOS 7, क्यों? क्योंकि मादोशेट ने कहा था कि बहुत अलग है, दिखने को बहुत अलग है अगर आप ColorOS 6 या 6.0.1 के साथ compare करते हो, और ये closer to stock Android होने वाला है, I hope कि उनकी जो sister company है, OnePlus, उनका जो Oxygen OS है, वैसे ColorOS 7 भी होए, मज़ा आजाए, वैसे Realme OS का क्या, उसकी खबरे नहीं आरे है, और दोस्तों परसो जो मैंने आपको बताया था, Mi Note 10 launch होने वाला है, वो अब confirm हो गया, stamp बैट गया है, क्यों? क्योंकि बहुत सारे certification websites पे वो लिस्ट हो गया है, उसके जादा specifications वागरे नहीं है, लेकिन एक चीज सामने आई है, Mi Note 10 के साथ Mi Note 10 Pro भी आने वाला है, तो there are going to be two variants, एक Pro variant, एक normal variant, and needless to say दोस्तों, flagship level के specifications होंगे, अब जैसी जैसी दीजे दीजे खबरे आएंगी, हम आप तक ज़रूर पहुचाएंगे, और दोस्तों, Xiaomi का Mi Pay, जो सिर्फ Redmi के phones याभी Xiaomi के phones पे ह होता है, यह UPI-based payment platform है, वो अब Google Pay के ऊपर आ गया है, इसका मतलब अगर आपके पास Redmi का phone नहीं है, Realme का है या और कोई भी है, कोई टेंशन लेने के ज़रूरत नहीं है, आप इंस्टाल कर पाऊगे, लेकिन याद रखिए, Google Pay और Paytm, phone पे, यह सब जो UPI-based है, उनीके competition में उतरा है, मी पे, वैसे मैंने इंस्टाल किया, टेस्ट भी किया, अच्छा लग रहा है, it is very nice, minimalistic, good design, जैसे Xiaomi के सभी products होती है, और दोस्तों, फाइनली दिवाली चालू हो गई है, सेल अभी भी चालू है, जी हा, लेकिन अगर आपको Redmi Note 7 Pro लेना है, तो बहुत अच्छे discount प अभी festive sale चल रहा है, दिवाली festival sale, और उसमें आपको C2 जो है, 5,999 में मिल रहा है, इसका मतलब 6,000 के नीचे, और भी बहुत सारे deals है, दोस्तों, सभी के links जो है, मैं description में दे रहा हूँ, जरूर जाके देखिएगा, और दोस्तों, अब वक्त होता है, हर रोज के जैसे, tracking, tech, treasure hunt का, जी हां, कुछ दिखा, आज की tech news में, आजू बाजू, इधर उधर, अगर दिखा, तो जाईए, comment section में, hashtag ttts डालिए, time stamp डालिए, specifically हमें बताइए, आपने क्या देखा, क्योंकि अगर आप सही हो, तो आप जीत पाओगे, paytm का gift voucher, और कल के हमारे paytm gift voucher के winner है, के हमारे तीन superstar featured commenters है, जीवन नायक, मयंक अगरवाल, और तुशार वाइद्य, जबर, 10 comments डाले दोस्तों, ऐसे ही comments डालते रहें, ऐसे ही हम comments पढ़ते रहेंगे, ऐसे ही आपका नाम लेते रहेंगे, चलिए दोस्तों, आज की हमारी tracking tech news episode number 555 खतब होती है, इधर ही अगर अ subscribe नहीं है, वो करती है, sharing करना आपके हाथ में, remind करना मेरे हाथ में है, इसी कहा साथ दोस्तों, once again, a very very happy Diwali to you, be safe, be happy, enjoy this Diwali, चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक, keep tracking, तूसा कहलतो, और दोस्तों, और दोस्तों, जो US के president है, ड्रोनाल्ड ट्रम् परत करतो, चलिए, अबरे आएंगी, हाँ, बरो बरे, आएंगी